नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का exam guruji by arvind sir YouTube channel में तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। देखिए, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के रिजल्ट से संबंधित एक नोटिस सुबह से ही वायरल हो रही है। बहुत सारे बच्चों ने हमारे पास कमेंट्स किया कि सर ये नोटिस सही है क्या, या फिर क्या सच में इतनी जल्दी फिजिकल हो जाएगा। बहुत सारे सवाल बच्चे के आने लगे, तो मैंने सोचा चलो इस पर एक वीडियो बनाना लाजमी है। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, यूपी पुलिस कांस्टेबल रिजल्ट्स को लेकर के है। आपके सामने एक नोटिस है, देखिए ये नोटिस हालांकि बहुत क्लियर नहीं है, लेकिन मैं आपको पढ़ के सुना दूंगा, आप समझ जाएंगे, ठीक है। देखिए ये नोटिस जो है 25 सितंबर से वायरल है। पुलिस आयुक्त लखनऊ, कानपुर नगर, गौतम बुद्ध नगर, वाराणसी, गाजियाबाद, प्रयागराज, आगरा, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक, यहाँ पर जिलों के नाम दिए गए हैं। और ये सेना नायक यानी जो वाहिनी पीएससी है वो लिखा गया या फिर उसका नंबर लिखा गया है। विषय क्या है वो देख लीजिए। अस्थायी या अस्थायी जनपदीय एवं पीएससी आरटीसी में आरक्षियों का आधारभूत प्रशिक्षण कराए जाने के संबंध में राज्य राजकीय स्तर के अधिकारियों को नोडल अधिकारी नामित किया जाना। कहने का मतलब यह है कि जो यूपी पुलिस कांस्टेबल के साठ हज़ार दो सौ चौवालीस कैंडिडेट जाएंगे उनके ट्रेनिंग से संबंधित है। कृपया अवगत कराना है कि साठ हज़ार आरक्षी नागरिक की भर्ती प्रक्रिया प्रचलित है। भर्ती प्रक्रिया पूर्ण होने के उपरांत वर्ष 2025 के प्रारंभ में इनका आधारभूत प्रशिक्षण कराया जाना प्रस्तावित है। रिक्रूट आरक्षियों के प्रशिक्षण संस्थानों एवं निम्नलिखित अस्थायी या अस्थायी जनपदीय पीटीसी या फिर पीएसी आरटीसी में आधारभूत प्रशिक्षण कराया जाना प्रस्तावित है। तो यहाँ से एक बात स्पष्ट ये हो रही है कि जनवरी 2025 में आप ट्रेनिंग पर जाएंगे, क्योंकि सीधे लिखा है वर्ष 2025 के प्रारंभ में। तो अगर आप जनवरी में ट्रेनिंग पर जाएंगे तो अगर कहा जाए तो अक्टूबर अभी आज लगा ही है, अक्टूबर पूरा, नवंबर पूरा, दिसंबर पूरा, यानी तीन महीने का समय अभी आपके पास है। और इस तीन महीने में हालांकि रिज़ल्ट बताया जा रहा है इसी महीने में आएगा, रिज़ल्ट इसी महीने में आने की उम्मीद भी है, शायद इसी महीने या फिर कहा जाए मेरे प्यारे भाई कि लास्ट वीक तक रिज़ल्ट देखने को मिल जाए। रिज़ल्ट इसी महीने आएगा, ये पहले ही कंफर्म है। और बाकी फिजिकल की बात की जाए तो फिजिकल नवंबर महीने में करवाया जाएगा, मतलब अगले महीने में, क्योंकि ज़्यादा समय नहीं दिया जाता। मैंने कल एक वीडियो बना करके आपको बता भी दिया है कि जैसा जलवाडर में हुआ था, मात्र 16 दिन बाद ही रनिंग हो गई थी, तो उसी तरीके से ज़्यादा समय नहीं दिया जाएगा। इसी वजह से आप अपनी रनिंग करते रहिए, क्योंकि गाइज़ बाद में पछताने के अलावा हाथ में कुछ बचता नहीं है। इस वजह से निवेदन है, अगर आपके अच्छे खासे मार्क्स हैं, लगता है कि हाँ इस बार मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो आप आसानी से बेधड़क रनिंग कीजिए, आराम से कीजिए। और मेरे प्यारे भाई सिलेक्शन में जो भी आपकी प्रक्रिया है उसमें आगे बढ़ने के लिए हमेशा कार्यरत रहिए, हमेशा अपने आप को सक्षम बनाइए।
और बाकी इसी महीने रिजल्ट आने की बात की जाए, इस महीने रिजल्ट आ जाएगा, नवंबर में आपकी रनिंग हो जाएगी, दिसंबर तक सब कुछ प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि सरकार भी चाह रही है कि भर्ती बहुत जल्दी कंप्लीट हो, क्योंकि ये आपका हुआ था री एग्ज़ाम। मेरे भाई अगर ये री एग्ज़ाम ना होता ना, यानी अगर ये फरवरी वाला ही मानते तो शायद अब तक आप अपने ट्रेनिंग सेंटर पे पहुंच चुके होते, लेकिन ये पेपर फिर से करवाया गया। हालांकि पेपर फिर से हुआ, ये बहुत अच्छा हुआ, री एग्ज़ाम हुआ। और सरकार चाह रही है कि इस जो ये 2024 है ये पूरा ये कंप्लीट होने के बाद 2025 में जो नए आरक्षी हैं उनको ट्रेनिंग पर भेजा जाए और जो कुंभ मेला लगने वाला है 2025 में उसमें ड्यूटी लगाई जाए। इस वजह से अब आपके मन में ये सवाल होगा कि सर छः महीने की ट्रेनिंग के बाद तो ड्यूटी लगती है। मैं आपकी बात से सहमत हूँ, लेकिन मेरे भाई एक उदाहरण मैं आपको दे रहा हूँ, जैसे UP police constable jail warder की भर्ती हुई है, उसमें डायरेक्ट आपको ट्रेनिंग सेंटर पे नहीं भेजा गया था, डायरेक्ट ज्वाइनिंग हुई थी देवरिया में मेरी खुद की। तो मेरे भाई देवरिया में खुद की ज्वाइनिंग हुई मेरी, और उसके बाद तीन से चार महीने बाद मैंने ड्यूटी किया, उसके बाद मेरी ट्रेनिंग हुई थी। और इसी वजह से, और ये डायरेक्ट मुझे ज्वाइनिंग पे क्यों भेजा गया था, क्योंकि आप जानते हो कि जो मतलब कमती है जेलर पुलिस की वो कम थी, इस वजह से डायरेक्ट ज्वाइनिंग पे भेजा गया था और फिर बाद में ट्रेनिंग थोड़ा थोड़ा करके करवाया गया। हो सकता है इसी ऐसे ही करवाया जाए, कुंभ मेला में भी जो ट्रेनिंग करते हैं उनको ही भेज दिया जाए ड्यूटी में। हालांकि उसमें कोई ख़ास कठिन ड्यूटी थोड़ी होती है, बस थोड़ा सा लाइन सही से लगे और व्यवस्था अच्छी बनी रहे, बस यही होता है, और कोई ख़ास ड्यूटी थोड़ी है। आपका वर्दी का एक रौब दिखेगा, बाकी बात वही होती है, आप समझते हैं। तो इस वजह से आपकी ड्यूटी कुंभ मेला में लगवाई जा सकती है, आप ट्रेनिंग पीरियड में रहेंगे तो भी, ठीक है। तो ये आपका सवाल ना होना चाहिए कि सर ट्रेनिंग कंप्लीट होने से पहले क्या ड्यूटी लग सकती है, तो मैंने आपको उदाहरण दे दिया है। बाकी मेरे भाई रनिंग करते रहिए, क्योंकि एक रनिंग ही है आपके मध्य अब जो आपकी रुकावट या बन सकती है या फिर कहा जाए बाधा हो सकती है। तो इस बाधा से निपटने के लिए या फिर इसको चीर कर आगे बढ़ने के लिए आपको अभी से उसके लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा। डेढ़ दो महीने कम से कम रनिंग प्रैक्टिस होनी चाहिए, एक दो किलोमीटर डेली दौड़िए आप आराम से, और उसके बाद मेरे प्यारे भाई अच्छे से आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे पूरे ज़िले के नाम लिखे गए हैं और इसमें सीधे लिखा भी गया है कि 2025 के प्रारंभ में आरक्षियों का प्रशिक्षण करवाया जाना है। प्रशिक्षण का मतलब ट्रेनिंग ही होता है। तो जो भी अपडेट थी मैंने आपको बता दी। हालांकि ये नोटिस जो है ये सही लग रही है, और सही क्या गाइस, लगभग लगभग ये सही है। पहले भी मैंने आपको पहले भी बताया है, अब भी मैं आपको बता रहा हूँ कि आप अब की बार जो अपनी मतलब होली है ये अपने ट्रेनिंग सेंटर पे ही मनाओगे। मैंने पहले भी बताया, अब भी मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी जो भी अपडेट होगी मैं आपको समय से बताता रहूँगा। अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्त, और बाकी जो भी अपडेट होगी आपको समय से मिला करेगा। मिलते हैं इसके बाद एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।